दोस्तों, आज बात करेंगे बायर के प्रोडक्ट Regent GR और Regent Ultra के बारे में। इन दोनों में कौन सा टेक्निकल होता है, कितनी मात्रा में होता है, इन दोनों में क्या अंतर है और हमें कौन सा प्रोडक्ट प्रयोग करना चाहिए, कौन सा नहीं करना चाहिए, इसी के बारे में जानेंगे। और दोस्तों, शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध करेंगे, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को ऑल पर सेलेक्ट कीजिए। और यदि आप ऐसा पहले कर चुके हैं तो अपने दूसरे किसान भाइयों को ये वीडियो शेयर कीजिए। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं जो Regent GR होता है। Regent GR में टेक्निकल होता है फिप्रोनिल 0.3 परसेंट और इसका जो प्रयोग हमें करना होता है वो करना होता है 8 से 10 किलोग्राम प्रति एकड़। और जो हमारा Regent Ultra होता है उसमें जो फिप्रोनिल होता है वो होता है 0.6 परसेंट और इसकी जो मात्रा हमें प्रयोग करनी होती है वो करनी है 4 से 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। अब दोस्तों, इसमें Regent जो होता है, Regent GR होता है, Regent Ultra होता है, इन दोनों में एक ही टेक्निकल होता है। अंतर केवल इतना होता है कि Regent GR जो होता है उसमें तीन परसेंट होता है, यानी कि जीरो पॉइंट तीन परसेंट होता है, और जो हमारा Regent Ultra होता है उसमें जीरो पॉइंट छः परसेंट होता है। टेक्निकल एक ही होता है, लेकिन उसमें मात्रा का अंतर होता है, उसमें मात्रा डबल होती है। और इसी प्रकार हम जब प्रयोग करते हैं तो GR जो Regent आता है उसे हम 8 से 10 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग करते हैं और Regent Ultra को हम 4 से 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। इन दोनों में कोई भी अंतर नहीं है, अंतर केवल मात्रा का है। और हम इनमें दोनों में से कोई सा भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन हम जब Regent Ultra का प्रयोग कर सकते हैं तो हम केवल इसकी वजन ढोने से बच जाते हैं, यानी कि हम कम वजन में काम कर लेते हैं। प्रयोग चाहे हम Regent GR का करें या Regent Ultra करें, हम दोनों में से किसी में भी कर सकते हैं, इनके रिजल्ट बराबर आएंगे, केवल हमें मात्रा का ध्यान रखना है। जब GR की प्रयोग करते हैं तब हमें 8 से 10 किलोग्राम प्रयोग करना है, और जब Regent Ultra का प्रयोग करते हैं तो 4 से 5 किलोग्राम प्रयोग करते हैं। इन दोनों का टेक्निकल एक है, कार्य एक है, हम दोनों में से कोई सा भी प्रयोग कर सकते हैं। और इनका जो प्रयोग है, विभिन्न प्रकार की जो कीट होते हैं ज़मीन में, उनसे सुरक्षा मिलती है, जैसे दीमक आदि। और हमारे गन्ने में जो तना छेदक लगता है, टॉप बोरर लगता है, उससे भी हमारे गन्ने को बचाता है। तो इसका जो प्रयोग हम कर सकते हैं, बुवाई के समय कर सकते हैं, और इसके बाद हम जब आवश्यकता महसूस करते हैं तब हम सिंचाई के समय भी कर सकते हैं। जब हमारे गन्ने को जब पानी लगता है तो हम यूरिया में मिलाकर बताई गई मात्रा के अनुसार आप अपने Regent की मात्रा को प्रयोग कर सकते हैं। और ये विभिन्न प्रकार के जो कीट होते हैं उनसे हमारी फसल की रक्षा होती है।
और ये जो तना छेदक होता है या टॉप बोरर होता है या दीमक होता है, इनको तो नष्ट करता ही करता है। इसके साथ साथ जो रस चूसक कीट होते हैं उनसे भी हमारी फसल की रक्षा होती है और हमारा जो गन्ना है वो हरा भरा होता है। कुल मिलाकर हमारा गन्ना हरा भरा होकर उसकी जो ग्रोथ है वो तेज़ होती है और हमें गन्ने की लंबाई भी ज़्यादा मिलती है, मोटाई भी ज़्यादा मिलती है। कुल मिलाकर जो प्रोडक्शन है, जो गन्ने का जो उत्पादन है, हमें ज़्यादा मिलता है और क्वालिटी भी शानदार मिलती है। तो हम इन दोनों में से कोई सा भी प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो बस इतना ही। अगले वीडियो में कोई नया टॉपिक लेकर फिर मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।